Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, मैं एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूँ। कैसे हैं आप सब? I hope कि सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी मैं डेली गाइडेंस अब आप सभी के लिए पता करूंगी आज के लिए आपके लिए क्या गाइडेंस आ रही है, डिवाइन किस तरह से गाइड करना चाहेंगे आज के दिन के लिए आपको। तो स्टार्ट करते हैं रीडिंग बिना देर करे और देखते हैं क्या आता है। जानेंगे आज के दिन आपकी लव लाइफ, आपका करियर, हेल्थ और मूड कैसा रहेगा और डिवाइन क्या एडवाइस देने वाले हैं आज के दिन के लिए। स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्या आता है। ओके, ये कार्ड आ रहा है Knight of Cups for your love life. Okay, आपके लव लाइफ में है नाइट ऑफ कप्स और आपका मूड जो आज रहेगा उसके लिए एम्प्रेस का कार्ड है। करियर के लिए कार्ड निकालते हैं अब। वाह, टेन ऑफ कप्स। ओके, और आपकी हेल्थ, हेल्थ में है पेज ऑफ पेंटिकल्स। चारों कार्ड बहुत पॉजिटिव हैं, तो आज का दिन नो डाउट कि आपका दिन अच्छा रहेगा, पॉजिटिव रहेगा। और देखो यहाँ से चैरियट का कार्ड है, तो ये भी विक्ट्री का ही कार्ड है। तो ओवरऑल जो डे आपका रहने वाला है आज वो सही है, ठीक है, अच्छा रहेगा। लव लाइफ में नाइट ऑफ कप्स कार्ड आने का मतलब है कि कुछ चेंजेस आ सकते हैं आपकी लव लाइफ में। हो सकता है कि अम, अगर आपकी लव लाइफ स्टक है या you know एक रेस्ट पोजीशन पर है, कुछ नहीं हो रहा है, कोई चेंजेस नहीं आ रहे हैं, तो कुछ चेंजेस आने के चांसेस हैं, ठीक है। मैं क्लैरिफाई करती हूँ क्या चेंजेस आ सकते हैं। Let me take one card. Eight of cups card आया है यहाँ पर, एक और ले लेते हैं। कप्स के कार्ड बहुत ज़्यादा हैं तो आज का दिन काफ़ी सही रहेगा। ओके ओके, ये दो कार्ड्स आए हैं, क्या चेंज आ सकता है? देखिए, अगर ये पर्सन आपसे बिना कोई क्लैरिफिकेशन दिए आपको कुछ बताए, कुछ भी नहीं बताया, मतलब कोई सॉलिड रीज़न नहीं दिया और आपसे मूव ऑन कर लिया, ठीक है, और मूव ऑन करके ये खुश भी नहीं हुआ, क्योंकि आप देख सकते हैं किस तरीके से ये मून भी यहाँ पर कितना सैड है और ये पर्सन भी बहुत, मतलब ये सैड कार्ड ही है एक तरीके से, ठीक है। तो चेंजेस गाइज ये आ सकते हैं, ये आ सकते हैं कि अब ये पर्सन सोचना शुरू कर दें कि इसने ऐसा किया क्यों और क्या रीज़न थे जो उसको ऐसा करना पड़ा, ठीक है। तो अगर ये बिल्कुल इस पर्सन ने इस कनेक्शन को लेकर सोचना बंद कर दिया था तो अब शायद ये थोड़ा सोचना शुरू कर देंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि पास्ट में जो भी हुआ वो हुआ क्यों, किस लिए हुआ, क्योंकि हो सकता है कि इसको आज भी आपसे अटैचमेंट है, ठीक है, और आज भी, आज तक भी ये पर्सन आपको भूल नहीं पाए हैं। तो ये इन्हीं चीज़ों को एनालाइज करते हुए मुझे दिख रहे हैं। तो थोड़ा मूवमेंट आया है, स्लो है लेकिन मूवमेंट आएगा, कुछ ना कुछ चेंज आएगा आपकी लव लाइफ में आज। आज आपके पर्सन थोड़ा सा ओवर थिंकिंग करते हुए दिख रहे हैं इस कनेक्शन को लेकर और पास्ट में जो भी हुआ है उसको जानने की कोशिश करेंगे। गाइज ये इसलिए भी हो सकता है बिकॉज आप ना एक एम्प्रेस बनते जा रहे हैं डे बाय डे। आप अपने आप को काफ़ी इम्प्रूव कर रहे हैं, अपने पर्पस को ज़्यादा से ज़्यादा आप you know अहमियत देकर आगे बढ़ रहे हैं। तो आपके लिए आपका पर्पस बहुत इंपॉर्टेंट है और आप डे बाय डे खुद को इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हो। तो हो सकता है कि आपके पर्सन आप में ये चेंज देख रहे हैं और इसीलिए अब ये सोच रहे हैं कि पास्ट में ऐसा क्या मैंने देखा, सोचा या मैंने किस तरह से जज कर लिया आपको। तो मतलब इस तरीके से कुछ ना कुछ सोचेंगे बिकॉज नाउ ये ऐसा फील कर रहे हैं कि आप वर्थी हैं और आप इसके लिए ना कंपैटि कंपैटिबल हैं, ठीक है। कंपैटिबिलिटी देख रहे हैं ये आपके साथ, तो इसीलिए ये पास्ट का ना पूरा एनालाइज करते हुए दिख रहे हैं। तो कुछ इस तरह से ये सोच सकते हैं। तो आपकी लव लाइफ में थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि चेंज आएगा या कुछ ना कुछ you know changes आते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। मूड आपका आज एम्प्रेस कार्ड है, ये बहुत ही बहुत ही सुंदर कार्ड आया है आपके लिए, तो आज आपका मूड अच्छा रहेगा। और कहीं ना कहीं देखो एम्प्रेस का आने का मतलब है एम्प्रेस जो होते हैं उनके ऊपर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियां होती हैं, ठीक है। और उनको पूरे अपने किंगडम कह लीजिए या अपने आ, हिंदी में कहूँ तो राज्य को, पूरे राज्य को कैसे अच्छे से संभालना है, चलाना है, कुछ इस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और, और कभी भी वो you know एक एम्प्रेस कभी भी चैन की सांस ले ले ही नहीं पाते हैं, ठीक है। तो यही मैं यहाँ पर देख रही हूँ। इवन आप पॉजिटिव हैं, ऑप्टिमिस्टिक हैं, बट स्टिल आपके ऊपर जिम्मेदारियाँ हैं तो वो आपको पूरी करनी है। तो एक थोड़ा बहुत टेंशन आपके माइंड पर तो बना ही रहेगा बिकॉज आपके नेचर में ही ये मुझे दिख रहा है। और बाकी सब अच्छा है, आप चैलेंजेस को ले रहे हो एज अ पॉजिटिव वे और ये बहुत ही अच्छी बात है। तो मूड आपका ख़राब नहीं होगा आज के दिन, सही है। और मुझे नहीं लग रहा कि आज के दिन आपको कोई परेशान करने वाला है या कोई भी आपके काम में फालतू के you know कहते हैं ना वो आ, काम में दखल अंदाजी करना, ऐसा भी नहीं दिख रहा है। तो आज का दिन सही है। टेन ऑफ कप्स आपके वर्क के लिए है। तो वर्क में गाइस हो सकता है कि आपको देखियो आज के दिन जो भी टास्क आपको मिलने वाले हैं वो इजी टू हैंडल होंगे, आप इजीली हैंडल कर पाएंगे। कोई भी सिचुएशन ऐसी नहीं होगी जो आप आपके लिए आ, मतलब प्रॉब्लम क्रिएट कर दे। तो आज के दिन आपका काम बहुत अच्छे से होगा। और हो सकता है, क्योंकि मुझे यहाँ बहुत सारे फ्रूट्स दिख रहे हैं, तो हो सकता है कि कुछ एक्स्ट्रा अर्न भी आप आज के दिन करें, ठीक है। ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिख रहा है। आपकी हेल्थ के लिए है page of pentacles. Guys page of pentacles card का आने का मतलब है कि आपको थोड़े चेंजेस अपने अंदर लेकर आने की ज़रूरत है। आप हो सकता है कि राइट नाउ स्टमक स्टमक एक होता है आपको, ठीक है, वो इसीलिए हो रहा है, हो सकता है कि आप आ, सही से ना खाना नहीं खा रहे हो, ऐसा मतलब मतलब ये पॉसिबल है कि थोड़ा सा आउटसाइड फूड आप खा रहे हैं, बाहर का खाना खा रहे हैं और जो कि आपको डाइजेस्ट नहीं हो रहा है ठीक से। तो आज के दिन अवॉइड करना किसी भी तरह का जंक फूड और ज़्यादा से ज़्यादा आपको ना पानी पीना है एक दिन में, ठीक है। तो ये आपके जो भी हेल्थ इश्यूज हो रहे हैं इसको ठीक करेगा। ओवरऑल यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक से विक्ट्री का कार्ड था, तो गाइज यस विक्ट्री आने के चांसेस हैं आपकी लाइफ में अगर इसी रिदम से काम करोगे तो। बाकी चीज़ें देखो, अगर आप अच्छा करते हो ना तो दूसरी चीज़ें देखो, सब चीज़ें एक दूसरे के साथ कनेक्टेड है। एक चीज़ अगर ठीक होनी शुरू हो जाती है तो ऑटोमेटिकली बाकी चीज़ें भी आपकी सेटल होना शुरू हो जाती है। तो आपके हाथ में सिर्फ और सिर्फ आपका वर्क है, उसे ही आप इम्प्रूव करिए, अपनी हेल्थ को इम्प्रूव करिए। बाकी आपको, आपने रेस्ट जो भी है वो गॉड पे सरेंडर किया हुआ है तो डिवाइन उनको ठीक कर देंगे। इस चीज़ पर भरोसा रखकर आगे बढ़िए। ओके, चलिए और देख लेते हैं आपके लिए क्या एडवाइस गाइडेंस आ रहा है अभी आगे। देख लेते हैं यहाँ से क्या आने वाला है आपके लिए। ओके, केयरिंग कनेक्शन। हो सकता है इस पर्सन को ऐसी, ऐसा फील आए कि आप, आपके साथ एक केयरिंग कनेक्शन था, आप ऑनेस्ट थे, ठीक है, आप ट्रस्ट वर्दी थे। इस तरीके से ये पर्सन सोच सकते हैं आपके बारे में, क्योंकि देखो केयर तो इसे भी आपकी होती है और आपको इस पर्सन की होती है, तो कहीं ना कहीं आप दोनों को एक दूसरे के साथ अटैचमेंट है। कप्स के कार्ड है ना, तो प्यार मोहब्बत कुछ ना कुछ जागेगा आज, इस तरीके से दिख रहा है यहाँ पर। Okay, healer of the ages, आप जितना हो सके खुद को हील करने की कोशिश करो, अपना इनर वर्क करो, क्योंकि यही आपका इनर वर्क ना आपकी लव लाइफ को ठीक करेगा। तो डिवाइन तो यही गाइड कर रहे हैं कि फोकस करो अपनी हीलिंग पर ही, अभी भी अपने काम पर, अपनी हीलिंग, हीलिंग पर, ठीक है। एंड पेशेंस रखिए थोड़ा सा, अभी आपको पेशेंस पे रखा है डिवाइन ने, पेशेंस रखिए। डिवाइन भी कुछ ना कुछ आपके लिए प्लानिंग कर रहे हैं, यूनिवर्स कुछ ना कुछ स्ट्रेटजी बना रहे हैं। तो पेशेंस जब भी कार्ड आता है तो घबराना नहीं है, इरिटेट नहीं होना है। इसका मतलब क्लियर है कि आपको टाइम मिल रहा है कुछ ना कुछ ठीक करने के लिए। अगर आप आगे बढ़ जाओगे और वो चीज़ आपकी you know still stuck है तो फिर आगे चलकर आपको आपकी लाइफ स्मूथ नहीं चलेगी। तो बेटर है कि हर चीज़ को um, ठीक करते हुए आगे बढ़ें। तो इसीलिए पेशेंस का कार्ड है, कुछ ना कुछ पेंडिंग है, कुछ ना कुछ पूरा करना है आपको, इसीलिए पेशेंस का कार्ड है। और जब यहाँ पर हीलिंग का कार्ड आ गया तो डेफिनेटली पेशेंस का कार्ड तो आना ही है, ठीक है। थोड़ा पेशेंस आपको रखना पड़ेगा गाइस, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। And goddess of the moon is with you, so definitely आपके जो, जो भी ड्रीम्स हैं वो पूरे होंगे, डिवाइन आपके साथ हैं। आप अपनी हीलिंग पर फोकस कीजिए जितना हो सके अपनी, और जितने भी एनिमीज हैं आपकी लाइफ में वो डिवाइन देखेंगे, डिवाइन उनको, उनके, उनको उनके कर्मा का फल देंगे, ठीक है। चलिए और देख लेते हैं और क्या है आपके लिए।
आप हो ज, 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 जितना हो सके आप शांत रहने की कोशिश किया करें। सॉलिट्यूड, रिग्रेट बिल्कुल नहीं करना है पास्ट में क्या हुआ है और आपने कितना कम एफर्ट्स लगाए या नहीं लगाए, उस चीज़ को अब रिग्रेट नहीं करना है। बस यही है कि अब आगे कैसे आप अपने आप को ठीक करोगे, अपनी लाइफ को ठीक करोगे, इस पर फोकस कीजिए। ये आपके लिए गाइडेंस है, ठीक है। आप सफ़र कर रहे हो अकेले में और आपकी सफरिंग्स डिवाइन देख रहे हैं और इसका आपको डेफिनेटली रिवॉर्ड भी मिलेगा, ठीक है। देखो एम्परर भी आ गए हमारे पास, एम्प्रेस थी। आप में से हो सकता है बहुत सारे लोग स्पिरिचुअल कनेक्शन में हैं, तभी ये दोनों आ गए हैं यहाँ पर, एम्प्रेस एंड एम्परर। सो आप एम्प्रेस बन रहे हो तो आपके पार्टनर एम्परर बन, बन रहे हैं और वाइस वर्सा, ठीक है। आप दोनों के सपने बहुत बड़े बड़े हैं तो अचीव कीजिए। केयरिंग कनेक्शन तो दिख ही रहा है यहाँ पर, लेकिन पेशेंस पर रखा हुआ है डिवाइन ने आप लोगों को, ठीक है। तो इस, इस पेशेंस, इस टाइम को यूटिलाइज कीजिए और अपने टारगेट्स को अचीव कीजिए। आज कौन से डिवाइन आपके साथ हैं और आपको क्या बताएंगे, देख लेते हैं। वाओ, मेल्चिज़ेडेक, हायर लर्निंग, क्लियर है गाइस। ये तो मैं पूरा टाइम ही बोल रही हूँ ना रीडिंग में कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को इम्प्रूव करना है। You have learn from experience. देखो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही आपको समझ नहीं है और आप, आपको बिल्कुल भी एक्सपीरियंस नहीं है। मैं जो आपको देख रही हूँ, आप काफ़ी हार्डवर्क करते हुए यहाँ तक पहुँचे हैं और आपको एक बहुत ग्रेट एक्सपीरियंस है राइट now, ठीक है। You have learn from experience, experience से बहुत कुछ सीख चुके हैं आप। More inner study is now required to further progress. अब फ्यूचर में अगर प्रोग्रेस चाहिए तो अभी आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी करनी पड़ेगी, even more, more inner study करना पड़ेगा आपको, ठीक है। अपने आप को और कैसे बेटर हीलिंग करोगे, कैसे अपने टारगेट्स को अचीव करोगे, इसके लिए स्टडी कीजिए, क्योंकि ये आपकी फर्दर प्रोग्रेस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो ये आपके लिए मैसेज है। अदरवाइज तो देखो गाइस, अगर रही बात कनेक्शन की तो बिल्कुल सरेंडर कर दो, यहाँ पे ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। सोचने का काम अभी सिर्फ और सिर्फ आपके वर्क में है, ठीक है। और ये पेशेंस का जो कार्ड है ये आपके भले के लिए है, इसको इस, इससे इरिटेट ना होना आप, ओके, क्योंकि पेशेंस का मतलब ही है कि अभी आपको स्टडी और अब आपको हार्ड वर्क करने के लिए टाइम मिला है और ये आपके लिए ज़रूरी भी है करना, okay. So this is your reading. I hope कि आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट हुई है तो कमेंट सेक्शन में बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। अभी के लिए बस इतना ही गाइज, बाय, टेक केयर।